हेलो दोस्तों, आपने बहुत ही शानदार वीडियो पे क्लिक कर दिया है। दोस्तों आज की वीडियो में हम बात करेंगे, जैसा कि आप लोग जानते हो कि आपका UP JAIL WARDER और आपका फायरमैन का एग्ज़ाम 2020 का समाप्त हो चुका है। तो गाइज़ हम बात करने वाले हैं, जब आपकी जॉब पक्की हो जाएगी आपको कितना सैलरी मिलेगा, आपका वेतन क्या रहेगा और आपको टोटल जो अलाउंस मिलेंगे, आपको जो भत्ते मिलेंगे उनका टोटल क्या रहेगा। तो गाइज़ पूरा वीडियो देखना है ध्यान से, एक एक चीज़ को मैं बताने जा रहा हूँ क्या क्या आपकी सैलरी रहने वाली है। और दोस्तों जो आपकी सैलरी रहेगी बहुत ज़्यादा बढ़िया सैलरी आप लोगों की रहने वाली है। ठीक है गाइज़, मैं ये भी बताऊंगा कि आपका फायरमैन अच्छा एग्ज़ाम है, फायरमैन की नौकरी अच्छी है आपकी या जेल वार्डर की। ठीक है गाइज़, बढ़ लेते गाइज़ आगे, देख लेते पूरा प्रोसेस। तो दोस्तों यहाँ पर हम लोग देख लेते हैं आपका ट्रेनिंग पर कितना मिलेगा और आपका ड्यूटी पर कितना मिलेगा। ट्रेनिंग पर आपको कितना पैसा मिलेगा और ड्यूटी पर आपको कितना पैसा मिलेगा। तो गाइज जो आपकी बेसिक सैलरी है आपकी फायरमैन की और आपकी जेल वार्डर की, तो दोस्तों ये आपकी बेसिक सैलरी है तेईस हज़ार सौ। ठीक है गाइज, अगर बात करें सी सी ए, वो आपका तीन सौ साठ है। कितना है दोस्तों? तीन सौ साठ। अगर बात करें H R A home rent allowance, home rent allowance आपका ढाई हज़ार रुपये है, यानी लगभग आपका चौबीस सौ रुपये है। ठीक है गाइज, अगर बात की जाए जी पी एफ, ये आपका है सौ रुपये। ठीक है गाइज, वैसे तो इसमें काफ़ी भत्ते हैं आपके, एन पी एस भी है, एम एस सी भी है, सी ओ एम पी भी है और आपका कॉम्प इंटरनल भी है। ठीक है गाइज, और एल आई सी का भी आपका इसमें भत्ता है। ठीक है गाइज, काफ़ी सारे भत्ते हैं आपके, लेकिन आपको ट्रेनिंग पर कितना पैसा मिलेगा टोटल, वो मिलेगा उनतीस हज़ार सैंतालीस, उनतीस हज़ार सैंतालीस रुपये आपको ट्रेनिंग के टाइम पे मिलेंगे गाइज यहाँ पर। ठीक है गाइज, अगर बात करें आप लोगों को ड्यूटी पर कितना पैसा मिलने वाला है, ठीक है गाइज, ड्यूटी पे बात करें तो दोस्तों उनतीस हज़ार सैंतालीस प्लस दो हज़ार ये मिला के आपके बन जाएगा लगभग इकतीस हज़ार रुपये आपको यहाँ पर आपका टोटल आपकी ड्यूटी पर आपको इकतीस हज़ार रुपये मिलेंगे गाइज। ठीक है गाइज, मैंने आपको सारी चीज़ें बता दी हैं कि आपका क्या-क्या भत्ते रहेंगे, क्या-क्या आपकी सैलरी रहेगी, आपकी ट्रेनिंग पर कितनी रहेगी और आपकी ड्यूटी पर कितनी रहेगी गाइज। आगे बढ़ लेते हैं, मैं आपको ये भी बता देता हूँ कि कौन सी जॉब आपकी बढ़िया है, कौन सी आपकी फ़ायदेमंद है और किस में आपका ज़्यादा काम है, किस में आपका कम काम है। ठीक है गाइज, आगे बढ़ लेते हैं।
तो गाइस जैसे कि आपको पता है आपके दो एग्ज़ाम आप लोगों ने दिए हैं, जेल वार्डर और फायरमैन। कौन सी पोस्ट आपकी बेहतर है, कौन सी आपकी फ़ायदेमंद है? तो गाइस मैं आपको बताना चाहता हूँ पूरी बात। अगर बात की जाए फायरमैन, ये मेरे हिसाब से बढ़िया जॉब है। फायरमैन की जो जॉब है दोस्तों काफ़ी फ़ायदेमंद जॉब है। इसमें आपका क्या है और इसमें आपका क्या है, इनमें अंतर बता देता हूँ आप लोगों को। अगर बात की जाए जेल वार्डर, जेल वार्डर में आपका काम ज़्यादा रहता है, इसमें आपका काम कम है। इसमें आपका काम ज़्यादा है, इसमें आपका काम कम है। ठीक है गाइज। और दोस्तों इसमें आपका ज़्यादा आपको चक्कर लगाने पड़ते हैं, जैसे कि कैदी को इधर उधर से ले जाना लाना। फायरमैन में आपका तभी काम होता है जब कहीं पे कोई आग लगती है। ठीक है दोस्तों, इन दोनों में अंतर आपको पता चल गया। और आपका कम काम आपका फायरमैन में है और ज़्यादा काम आपका जेल वार्डर में है। ठीक है गाइज, ये होगी इन दोनों की अंतर की बात। तो गाइज वैसे तो जॉब आपकी दोनों बहुत अच्छी है, लेकिन फायरमैन की ज़्यादा अच्छी पो-, पोस्ट है आपकी। ठीक है गाइज, और फ़ायदा किस में ज़्यादा है, फ़ायदे की बात करें, फ़ायदा आपका जेल वार्डर में पैसों के हिसाब से ज़्यादा है, क्योंकि दोस्तों इसमें क्या होता है, लोग ऊपर की कमाई करते हैं, लेकिन आपको ऊपर की कमाई नहीं करनी है गाइज, क्योंकि दोस्तों अगर आप किस, किसी का दिल दुखाकर पैसा लोगे, गरीब का पैसा लोगे, तो दोस्तों वो ज़्यादा दिन नहीं चल पाएगा। और अगर आप एक देशभक्त इंसान हो तो गाइज आप लोग ऊपर की कमाई को, मतलब जो गरीब इंसान है उसका दिल ना दुखाए किसी भी वजह से, अपना थोड़ा हल्का हाथ रखें, ज़्यादा लालच में ना पड़े, क्योंकि दोस्तों ज़्यादा लालच आपको दिक्कत भी कर सकता है। अगर आप लोग कैमरे की निगरानी में आ गए तो गाइज आप लोगों की नौकरी को साफ को सस्पेंड भी किया जा सकता है, क्योंकि आपको भी पता है दोस्तों करप्शन के मामले में दोस्तों फंसने में क्या होता है, ये चीज़ आप लोग बेहतर जानते हो। मैं तो ये चाहता हूँ कि आप लोग अपना बेसिक सैलरी पे ही ध्यान दें, जो आपकी बेसिक सैलरी है गाइज। ठीक है गाइज, तो गाइज ये जॉब थी आपकी जेल वार्डर की, फायरमैन की, इनकी मैंने सैलरी आपको बता दी है, इकतीस हज़ार रुपये सैलरी आपको इन हैंड सैलरी आपको जॉब के टाइम पे मिलेगी। अगर बात करें ट्रेनिंग की तो दोस्तों उनतीस हज़ार सैंतालीस आपको इन हैंड सैलरी आपको मिलेगी जब आप ट्रेनिंग करोगे, ये आपकी जब आप जॉब करोगे। ठीक है गाइज, पूरी जानकारी मैंने आपको दे दी है गाइज। अगर आप लोगों को फायरमैन की कट ऑफ के बारे में जानना है तो गाइज आप लोग मुझे कमेंट करके बताओगे सर मेरे इतने नंबर बन रहे हैं, मैं आपका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा कि आपकी कट ऑफ क्या रहेगी, आपको फिजिकल की तैयारी कर देनी है गाइज शुरू। ठीक है गाइज, आप लोगों को इतना मेहनत करना है दोस्तों, ये, ये मान के चलो ये आखिरी मौका है, आपके मम्मी पापा के सपने हैं वो पूरे होने जा रहे हैं। ठीक है गाइज, अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करके जरूर जाना गाइस, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। ठीक है गाइस, आप कमेंट करके बताएंगे कि आपके कितने नंबर आ रहे हैं, कितने सवाल आपने अटेम्प्ट किए, कौन से स्टेट से बिलोंग करते हो, क्या आपका नाम है, क्या आपकी हाइट है। ठीक है गाइस, सभी चीज़ों को आप कमेंट करके नीचे कमेंट बॉक्स में बता देंगे। ठीक है गाइस, आप लोगों को ध्यान रखना है कि आप लोगों को अच्छे से अपनी जॉब करनी है, ज़्यादा लालच में इधर उधर नहीं पड़ना है। ठीक है गाइस, इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। और हाँ गाइस, एक इंपॉर्टेंट बात और बता देता हूँ मैं आप लोगों को। आप लोग ये मत सोचो कि सर मेरा नंबर नहीं आएगा, आपके एग्जाम में नॉर्मलाइजेशन भी दोस्तों होगा। आप घबराओ मत, क्योंकि दोस्तों गणित और रीजनिंग आपका बहुत ज़्यादा टफ आया हुआ था, तो आप लोग नॉर्मलाइजेशन से अपना सेफ स्कोर पा सकते हो। मैं आपको नीचे लिंक दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में गाइस, वहाँ पर जाकर आप देख सकते हो आपकी कट ऑफ क्या रहने वाली है, फाइनल कट ऑफ आपकी क्या रहने वाली है। और दोस्तों अगर आप किसी भी गवर्नमेंट एग्जाम के लिए ट्रिक से पढ़ाई करना चाहते हो, ये चैनल आपके लिए बेस्ट रहेगा, Examatic Study, जो कि सभी गवर्नमेंट एग्जाम की ट्रिक के लिए जाना जाता है गाइस। ठीक है गाइस, सभी गवर्नमेंट एग्जाम की ट्रिक आपको यहीं पर ही मिल जाया करेगी। और दोस्तों एक खास बात और, आपके जो भी अगले पेपर आने वाले हैं उन पर भी आप फोकस करिए। जो पीछे हो गया हो गया, अब आप नए तरीके से नए एग्जाम में प्रिपेयर करो, जो आपका अभी एनटीपीसी का एग्जाम आने वाला है। ठीक है गाइस, एनटीपीसी में जी जान लगा दो अगर आपका किसी वजह से कोई कम नंबर आ रहा है आपके एग्जाम में, अब आप एनटीपीसी के एग्जाम में जी जान लगा दो गाइस। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद, thank you so much. मिलते हैं अगले वीडियो में अगले पेपर।